तो कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें बिहार samakshata परीक्षा 2024 ऑनलाइन आवेदन शुरू हुआ है, उसके बारे में बताया था। ऑनलाइन शुरू हो चुका है, जो ऑनलाइन नहीं किए होंगे तो ऑनलाइन कर लीजिएगा, ठीक है। साथ में डॉक्यूमेंट के बारे में, पेमेंट के बारे में बताया था कि पेमेंट कितना लगेगा, लास्ट डेट कब तक है और पैसा कितना लग रहा है, कट रहा है, उन सभी का मैं पूरा प्रोसेस बताया था। ऑनलाइन भी करके दिखाया था ऑनलाइन कैसे करना है, उन सभी का पूरा जानकारी दिया था। एक और कल नोटिफिकेशन आया है, तो उस नोटिफिकेशन के अनुसार मैं बता रहा हूँ कि आपको नोटिफिकेशन में क्या-क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नोटिफिकेशन कुछ इस तरह से निकाला गया है। लिखा है, बिहार सरकार शिक्षा विभाग बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 की कंडिका 4 के तहत samakshata परीक्षा के संबंधित गठित विभागीय समिति की बैठक की कार्यवाही। यहाँ पर उपस्थिति यहाँ पर दिखाया के के पाठक, यहाँ पर लिखा है अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना अध्यक्ष, जो यहाँ पर आप पूरा रीड कर सकते हैं, ठीक ना। इसके बाद लिखा दूसरा में लिखा है विभागीय अधिसूचना संख्या 307 दिनांक 1 फरवरी 2024 का आलोक में आज दिनांक 3/2/2024 को बिहार विद्यालय विशिष्ट नियम विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 के नियम 4 के तहत स्थानीय निकाय शिक्षकों को samakshata परीक्षा में शामिल नहीं हो, होते हैं अथवा तीसरे प्रयास अवसर में भी परीक्षा उत्तीर्ण होने में विफल होते हैं पर विचार करने हेतु गठित विभागीय समिति की बैठक हुई। स्थानीय निकाय शिक्षकों की samakshata परीक्षा आयोजित करने हेतु बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना को जिम्मेवारी सौंपी गई है कि उक्त परिप्रेक्ष्य में पहली samakshata परीक्षा दिनांक 26 फरवरी 2024 को आयोजित करने का निर्णय बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा लिया गया है। यानी फर्स्ट एग्जाम जो होगा 26 फरवरी को होगा, जिसमें उल्लेखनीय कि बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 की कंडिका 4 में यह प्रावधान किया गया है कि वैसे स्थानीय निकाय शिक्षक जो samakshata परीक्षा में शामिल नहीं होते हैं अथवा तीसरे प्रयास अवसर में भी samakshata परीक्षा उत्तीर्ण होने में विफल होंगे पर निर्णय लेने हेतु विभाग की समिति सरकार को आवश्यक अनुशंसा करेगी। तीसरा में यहाँ पर लिखा है कि इस कार्यक्रम में समिति ने महसूस किया है कि प्रत्येक शिक्षक को 3 प्रयास अवसर दिया जाएगा देने हेतु बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को 4 चरणों में परीक्षा लेनी पड़ सकती है, क्योंकि कुछ स्थानीय निकाय शिक्षक किसी व्यक्तिगत कारण के कोई अटेम्प्ट में भाग नहीं ले सकते हैं, तो जैसे बीमारी, दुर्घटना इत्यादि। अतः सम-, सर्वसम्मति से निर्णय लिया है कि 26 फरवरी 2024 को पहला प्रयास अवसर लेने के बाद उसकी परिणाम घोषित करने के बाद 3 चरणों में लगातार और परीक्षाएं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा ली जाएगी। चार, चारों चरणों अतिशीघ्र समाप्त कर लिए जाएंगे। जो शिक्षक इन चारों चरणों में होने वाली परीक्षाओं में से यानी चार को एग्जाम लिया जाएगा, चार एग्जाम में से तीन एग्जाम आपको अटेम्प्ट करना हंड्रेड परसेंट ज़रूरत है, ठीक है। जिसमें तीन चरणों की परीक्षा में नहीं बैठते हैं अथवा तीन से कम चरणों में बैठते हैं अथवा तीन चरणों की परीक्षा बैठ परीक्षा में बैठने के बाद उत्तीर्ण नहीं होते हैं तो उन सभी स्थानीय निकाय शिक्षकों को सेवा समाप्त कर दी जाएगी। यहाँ पर आपको इस तरह से नोटिफिकेशन निकाला गया है, ठीक है। तो इस तरह थी, थी जानकारी। आप यहाँ पर नोटिफिकेशन पूरा रीड कर सकते हैं, इस तरह से नोटिफिकेशन है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। हाँ, एक बात और ध्यान दीजिएगा, तो आपको तीन एग्जाम में बैठना जरूरी है और पास भी होना जरूरी है। अगर पास नहीं होते तो वहाँ से आपको सेवा समाप्त कर दी जाएगी। इस तरह से नोटिफिकेशन निकाला गया है। तो और अगर नोटिफिकेशन इस तरह का अगर आप चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसी तरह से नोटिफिकेशन आपको हमेशा देते रहूँगा।